हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 23 मई 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत के अंदर जो कल पॉजिटिव केसेज आए थे कोविड नाइन्टीन के, वो 2 लाख थे। हालांकि इस तरह के नंबर UPSC के लिए डायरेक्टली इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर दो तीन चीज़ें समझनी बहुत ज़रूरी है। पहला, भारत में जो टोटल पॉजिटिव, पॉजिटिविटी रेट थी वो 14.2%, यानी उसमें कमी आई है। और दूसरा, यहाँ पर सबसे बड़ी बात है 20 लाख सैंपल्स, यानी 20 लाख लोगों का टेस्ट किया गया और जिसमें से लगभग 2 लाख पॉजिटिव है, यानी ये पॉजिटिविटी रेट जो डिक्लाइन हुई है। इसके बाद एनालिसिस किया गया कि जो 18 से 44 का या 18 प्लस का जो ग्रुप है, वैक्सीनेशन के मामले में कौन सा स्टेट, कौन सा यूटी जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे लद्दाख एक ऐसा यूनियन टेरिटरी है जिसमें 46.9% पॉपुलेशन जो है उसको वैक्सीनेट किया गया है। एज़ कंपेयर टू अगर आप देखें तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश, ये स्टेट आपको नज़र आएंगे कि पुअर वैक्सीनेशन अभी भी यहाँ पर इन कैटेगरी में है। और एटलीस्ट वन, वन डोज जो है इलेक्शन, जो वैक्सीन की यहाँ पर देखने को मिलेगी लद्दाख में सबसे ज़्यादा, और सबसे कम में अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, ये स्टेट आपको नज़र आएंगे। यहाँ पर एक कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट भी जिनकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन जैसे जैसे ब्लू होगा वो हाईएस्ट, हाईएस्ट एक तरीके से वैक्सीनेशन होगा और बिल्कुल रेड वाला जो है वो होगा लोएस्ट वैक्सीनेशन। तो ये कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है कि कुछ स्टेट्स के अंदर पॉजिटिविटी रेट कम ही हो रही है, लेकिन अभी भी कई सारे स्टेट में कोविड नाइन्टीन केसेस जो वो इंक्रीज़ हुए हैं, खासकर साउथ इंडिया के कुछ स्टेट्स के अंदर। इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कहा गया कि हमारी जो वैक्सीनेशन के मामले में प्रायोरिटी है वो 45 प्लस ही है, और इसमें हेल्थ, हेल्थ को लेकर या नीति आयोग के जो मेंबर है हेल्थ, जो कि पूरी की पूरी एक वैक्सीनेशन पॉलिसी को कहीं ना कहीं मॉनिटरिंग करते हैं, देखते हैं, वी के पॉल, उन्होंने कहा कि हमारी प्रायोरिटी जो है वो होगी 45 ईयर प्लस और अब उनको वैक्सीनेशन करना। इसके बाद एक और जो वैक्सीन को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया था इंडिया में, स्पुतनिक 5, उसकी डोजेज जो है 18 मिलियन तक भारत के अंदर एक तरीके से या तो प्रोडक्श-, प्रोडक्शन होगा या इंपोर्ट की जा सकती है। और दोनों मिलकर इंडियन पार्टनर जो है रेड्डी लेबोरेटरीज और Russian partner Russian direct, uh, investment fund, ये मिलकर जो है लगभग 850 मिलियन डोजेज जो है भारत में 2022 तक जो प्रिपेयर करेंगे। इनके अलावा मोर देन 65% से लेकर 70% स्पुतनिक की जो वैक्सीन है वो भारत के अंदर यूज़ की जाएगी आने वाले टाइम में। यानी जो भी स्पुतनिक की टोटल वैक्सीन, अ, यूज़ की जा रही दुनिया भर के देशों में, उसका 65 से 70% केवल इंडिया में यूज़ किया जाएगा। और दूसरा एक और इन्फॉर्मेशन आ रही है कि स्पुतनिक लाइट यानी जो सिंगल डोज की वैक्सीन है उसको भी आने वाले टाइम में परमिशन दी जा सकती है, डोमेस्टिक परमिशंस के बेसिस पर उसका प्रोडक्शन भी भारत में किया जा सकता है।
इसके बाद यहाँ पर एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, कोविड नाइन्टीन क्राइसिस होता है और कोविड नाइन्टीन में ट्वेंटी ट्वेंटी में भी और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी हमने एक चीज़ देखी कि माइग्रेशन को लेकर या माइग्रेंट क्राइसिस देखने को मिलेगा, यानी बड़ी संख्या में जो माइग्रेट वर्कर काम करने के लिए दूसरे स्टेट्स के अंदर या दूसरे शहरों के अंदर जाते हैं वो माइग्रेट हुए और उसको लेकर ये डेटा केवल दिल्ली का ही डेटा है कि लगभग एट लाख माइग्रेंट वर्कर जो है उनको दिल्ली से शिफ्ट किया गया, दूसरे अपने अपने स्टेट में हो गए। आप लोगों को नीचे एक कमेंट करना है क्योंकि माइग्रेशन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है UPSC मेंस में जनरल स्टडी पेपर वन में और खासकर ज्योग्राफी में सवाल हो सकते हैं। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि इसके लिए जो मेजर पुश और पुल फैक्टर होते हैं माइग्रेशन को जो प्रभावित करते हैं कौन से फैक्टर हो सकते हैं जिसकी वजह से माइग्रेशन इतने बड़े लेवल पर होता है। तो दो फैक्टर मेजर अकाउंट किए जाते हैं, एक होता है पुश और एक होता है पुल। उन, उनके अंदर कौन कौन से फैक्टर को आप इंक्लूड करते हैं वो आप ज़रूर नीचे कमेंट करना। इसके बाद छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आप देखेंगे, नेपाल पार्लियामेंट जो है उसको डिसॉल्व कर दिया गया। यहाँ पर नेपाल हाउस की बात जब हम करते हैं तो जो लोअर हाउस होता है या जैसे हमारे यहाँ पर लोकसभा, उसको डिसॉल्व कर दिया गया। क्यों डिसॉल्व कर दिया गया? क्योंकि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी, चाहे के पी शर्मा जो वहाँ के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर उनकी पार्टी हो या अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी जो, उन दोनों के पास कोई भी एक तरीके से मेजोरिटी नहीं थी। और पार्लियामेंट्री सिस्टम, कई बार आप लोग भी पूछते हैं कि पार्लियामेंट्री सिस्टम में जिन गवर्नमेंट के पास मेजोरिटी नहीं होती उनको रिज़ाइन क्यों करना पड़ता है? क्योंकि उनके पास हाउस का कॉन्फिडेंस नहीं होता और जिसके पास हाउस का कॉन्फिडेंस नहीं होगा उसको रेजिग्नेशन जो है देना पड़ेगा। वहाँ की जो प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी, उन्होंने अनाउंस किया कि हाउस को डिसॉल्व किया जा रहा है और इसके अलावा इलेक्शन को डिक्लेयर किया गया नवंबर ट्वेल्व से लेकर नवंबर नाइनटीन में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए भी, क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पर इंस्टेबिलिटी होती, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, दो चीज़ें यहाँ पर है। पहला, इंस्टेबिलिटी का जो बेनिफिट है वो चाइना कोशिश करता है उठाने की, और दूसरा नेपाल जो है बफर स्टेट है इंडिया और चाइना के बीच में। बफर स्टेट का मतलब है कि जो प्रेशर, यानी इंडिया और चाइना से जो डायरेक्ट प्रेशर होता है उसको कहीं ना कहीं एक तरीके से ऑब्जर्वर की तरह या शौक की तरह काम करता है। और इसके अलावा यहाँ पर नेपाल के अंदर कोविड नाइन्टीन केसेस भी तेज़ी से बढ़े, तो ये भी एक मेजर कंसर्न यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद और छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन में आप देखेंगे गुजरात जो है मेजर हॉटस्पॉट के रूप में नज़र आएगा म्यूकोरमाइकोसिस जो या ब्लैक फंगस डिजीज़ के मामले में। और क्योंकि ब्लैक फंगस के लिए जो वैक्सीन यूज़ की जाती है या इंजेक्शन जो यूज़ किया जाता है एम्फो बी करके, इसमें अभी कहीं ना कहीं कमी है। क्यों कमी है? क्योंकि इस तरीके से एक्सपेक्टेशन नहीं होता कि एकदम से जो है राइज हो जाएगा इस तरह के ब्लैक फंगस का या वाइट फंगस का, इस तरह की डिजीज़ का। और ये कहीं ना कहीं वार्निंग भी दी गई है कि इसके अंदर ट्रीटमेंट के अंदर जो स्टेरॉइड यूज़ किए जाते हैं या जो एक तरीके से या ओवर डोजेज की वजह से इस तरह के इम्पैक्ट देखने को मिलते हैं। नए तरह के डिजीज़ भी हमें देखने को मिलते हैं इसकी वजह से। और ये कहीं ना कहीं हॉटस्पॉट में कई सारे स्टेट ने इसको एपिडेमिक डिक्लेयर किया है। एपिडेमिक, एंडेमिक और पेंडेमिक, मैंने तीनों वर्ड्स के बारे में डिस्कशन किया था। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि एंडेमिक, एपिडेमिक और पेंडेमिक, इन तीनों वर्ड्स में डिफरेंस क्या है, वो आप ज़रूर नीचे कमेंट करेंगे। तो एक सिंपल सा एक कंसेप्ट है, म्यूकोरमाइकोसिस क्या है उसके बारे में भी हमने पढ़ा था। और इसको स्टेट इसलिए अनाउंस करते हैं क्योंकि स्टेट ये सब्जेक्ट आता है, पब्लिक हेल्थ जो है वो स्टेट लिस्ट के अंदर आता है, इसलिए स्टेट इसमें अनाउंस करते हैं। इसके बाद लास्ट इन्फॉर्मेशन इस पेज से हम पढ़ेंगे, यास करके जो एक साइक्लोन है, सीवियर साइक्लोन, वो बे ऑफ बंगाल के अंदर एक तरीके से फॉर्म हो रहा है और इसमें 26 मई के आसपास हिट कर सकता है इन कोस्टल एरियाज़ को, या ईस्टर्न घाट्स के कुछ स्टेट जैसे उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, ये खासकर इम्पैक्ट होते हैं बे ऑफ बंगाल से। इसमें कुछ पार्ट आंध्र प्रदेश का भी हो सकता है, लेकिन मेजर जो होते हैं वो उड़ीसा और वेस्ट बंगाल इसमें इम्पैक्ट होते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के जो है कोस्ट पर ये हिट कर सकता है। साइक्लोन के बारे में मैंने डिस्कशन किया था और आज हम एक स्पेशल वीडियो के थ्रू डिस्कशन भी करेंगे कि साइक्लोन यास क्या है, कैसे इम्पैक्ट करता है, साइक्लोनिकल कंडीशंस क्या होती हैं जिसकी वजह से साइक्लोन फॉर्म होते हैं और उसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, पॉजिटिव नेगेटिव, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। इनके अलावा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंडर काम करता है, उन्होंने वार्निंग दी कि ये कहीं ना कहीं 26 मई तक इम्पैक्ट कर सकता है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो कहीं ना कहीं उसके प्रेडिक्शन हेल्प करते हैं स्टेट गवर्नमेंट्स को प्रिपेयर करने को लेकर, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं प्रिपेयर करने के लिए मदद करते हैं। इनके अलावा नॉर्थ अंडमान सी में भी ये कहीं ना कहीं एक जो लो प्रेशर एरिया, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं उसमें लो प्रेशर एरिया का या लो प्रेशर जोन का एक मेजर रोल है, इसलिए यहाँ पर इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा, सीवियर इम्पैक्ट भी कर सकता है। और उसी चीज़ को लेकर ये अर्ली वार्निंग दी गई दोनों स्टेट को कि इंटेंसिफाई हो रहा है और आने वाले 26 मई तक ये हिट कर सकता है। न केवल उड़ीसा और बंगाल को, वेस्ट बंगाल को, बल्कि बांग्लादेश को भी ये इम्पैक्ट कर सकता है 26 मई को। इसके बाद पेज नंबर एट पे हम लोग पढ़ेंगे call for action to protect Odisha tribes. Odisha की ट्राइब्स को प्रोटेक्ट करने को लेकर डिस्कशन किया जा रहा है, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है। क्यों? दो ट्राइब जो है डोंगरिया और बोंडा कम्युनिटी, ये कोविड नाइन्टीन से एक तरीके से उनको फाइट करने को लेकर एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट जो है उन्होंने गवर्नमेंट से कहा कि इमीडिएट बेसिस पर हेल्प करनी चाहिए। ये दो ही ट्राइब्स का क्यों यूज़ किया गया है यहाँ पर, या क्यों नाम दिया गया है? ये दोनों ट्राइब्स पीवीटीजी के अंडर आती है। पीवीटीजी आप देखेंगे पूरी लिस्ट 75 ट्राइब्स आती है पीवीटीजी के अंदर, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के अंदर। ये ऐसी ट्राइबल ग्रुप जो कि बहुत ही प्रिमिटिव है, बहुत ही उनका नंबर कम है या मेजर ट्राइब्स नहीं है, लेकिन वो इंपॉर्टेंस रखती है। 75 है, इसमें अलग अलग स्टेट में अलग अलग आपको ट्राइब्स देखने को मिलेगी। कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन जो है UPSC पूछ लेती है कि इस तरह की ट्राइब्स के बारे में बताइए, जैसे चेंचू के बारे में पूछा था कि कौन से स्टेट से बिलोंग करती है।
इस तरह के ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में सवाल हो सकते हैं। अगर आप पर्टिकुलर उड़ीसा के बारे में बात करते हैं तो उड़ीसा में जो दो ट्राइब्स के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है वो है बोंडो और सेकंड है डोंगरिया खोंड करके, ठीक है। इसके अलावा कई बार अंडमान और निकोबार की ये जो छः ट्राइब्स हैं, इनके सॉरी फाइव ट्राइब्स हैं पीवीटीजी के अंदर, इनको डिस्कशन किया जाता है, इनके बारे में भी न्यूज़ में रहता है। जैसे अभी ग्रेटर निकोबार को लेकर एक नीति आयोग का विजन प्लान था, उसमें भी कहीं ना कहीं कई कुछ ट्राइबल ग्रुप जो है वो इम्पैक्ट हो सकते हैं, तो उनके बारे में भी न्यूज़ में रहता है। तो ये पीडीएफ मैंने Telegram पर भेजी है, इनको स्टेट वाइज जो है वो आप ध्यान रखेंगे। कई बार आपको एक कन्फ्यूजन होता है कि एक पर्टिकुलर ट्राइब जो है, जैसे अगर आप देखेंगे मध्य प्रदेश और राजस्थान में एक ट्राइब कॉमन आपको नज़र आएगी, वो है सहरिया करके, ठीक है, सहरियाज ट्राइब, ये मध्य प्रदेश में भी और राजस्थान में। तो कई सारे स्टेट में कोई ग्रुप जो है वो पीवीटीजी हो सकता है, कुछ ग्रुप में, कुछ स्टेट में पीवीटीजी नहीं भी हो सकता है ना। तो नंबर पे डिपेंड करता है, नंबर पॉपुलेशन किस हिसाब से। तो इसी चीज़ को लेकर बताया गया क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अंदर भी कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन जो है वो पहुँचा है और उनको प्रोटेक्ट करने को लेकर, उनको सेव करने को लेकर दुनिया भर के जो एक तरीके से एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट बोल सकते हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी के जो एक्टिविस्ट है वो ये कहीं ना कहीं आ, सरकार पर एक प्रेशर मान लीजिए या रिक्वेस्ट मान लीजिए कि इनको प्रायोरिटी के अंदर रखा जाए। और इसके अलावा ये जो ट्राइब्स हैं जैसे डोंगरिया और बोंडा, ये बेसिकली डिपेंड करते हैं इनके एक तो एग्रीकल्चर पर और दूसरा माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स पर, यानी जो फॉरेस्ट के छोटे-छोटे या प्रोड्यूस होते हैं उनको सेल करने के बेसिस पर, क्योंकि शटडाउन है, लॉकडाउन है, उसकी वजह से फंक्शन नहीं होता, उनको कोई खास इनकम नहीं है, तो गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए फाइनेंशियली भी, इस चीज़ को लेकर भी आ, कहीं ना कहीं रैंप अप किया जा रहा है। इनके अलावा एक्टिविस्ट जो है वो डिमांड कर रहे हैं कि ले, three layered mask, necessary medicine, vitamins जो है वो इनको भेजे जाए और इनको एक तरीके से फाइनेंशियल सपोर्ट भी दी जाए। इनके अलावा इन ट्राइबल्स ग्रुप को इसलिए सेव करना ज़रूरी है क्योंकि ये इंडियन हेरिटेज का एक इम्पोर्टेंट है और इसको लेकर अवेयरनेस हो सकती है, ट्राइबल्स के थ्रू ही कनेक्ट किया जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इस पेज से आपको नज़र आएगी। वैसे तो बहुत सारी न्यूज़ है, लेकिन UPSC के पर्सपेक्टिव से जो हम डिस्कस करते हैं वो ये है एक ही न्यूज़ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको नज़र आएगी। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे हम लोग डिस्कस करेंगे फॉरेन अफेयर वाला एक इन्फॉर्मेशन, जिसमें दो तीन चीज़ें हमें पढ़नी है। पहला, अगर आप देखेंगे रिसेंटली इजराइल और हमास के बीच में जो सीज़ फायर है वो एग्री किया गया कि दोनों ग्रुप जो है इजराइल और हमास दोनों कहीं ना कहीं पीसफुल रिजोल्यूशन करेंगे। और यहाँ पर आपको एक वर्ड यूज़ नहीं होता हुआ मिलेगा, फिलिस्तान। देखिए हमास जो है एक मिलिटेंट ग्रुप की तरह या एक तरीके से टेररिस्ट ग्रुप की तरह, आप इसको अलग-अलग नाम दे सकते हैं, मिलिटेंट ग्रुप की तरह या फाइटर की तरह लड़ता है और ये बेसिकली फ़िलिस्तीनी नागरिकों के लिए फ़िलिस्तीन को समर्थन करता है। इनके अलावा हमास को जो फंडिंग होती है वो कई सारी कंट्रीज से हो सकती है, लेकिन मेजर फंडिंग जो होगी वो ईरान से होती है। इन दोनों के बीच में फायरिंग हुई, रॉकेट्स अटैक हुए एक तरीके से, और गाजा जो है वो मेजर प्लेस बना दोनों के बीच में फाइटिंग को लेकर। इन सब के बा-, बाद जो है एक कंट्री जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आई इसराइल और फ़िलिस्तीन या इसराइल और हमास के कॉन्टेक्स्ट में, वो था इजिप्ट, क्योंकि इन्होंने मीडिएटर किया या मध्यस्थता की दोनों के बीच में। इजिप्ट के बारे में ये माना जाता है कि वो कंट्रीज में से एक है जिन्होंने इसराइल के साथ सबसे पहले डिप्लोमेटिक रिलेशन अपने एस्टेब्लिशमेंट किए थे। क्यों एस्टेब्लिशमेंट किए थे? क्योंकि अरबियन कंट्रीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, वैसे तो बहुत सारी कंट्री हो सकती है, लेकिन अरेबियन कंट्री या इस्लामिक कंट्रीज़ में इजिप्ट ने इसलिए अडॉप्ट किया था या एक्सेप्ट किए थे डिप्लोमेटिक रिलेशन, because यहाँ पर इनके वॉर हुए, इसराइल और अरब वॉर होते हैं, तो इजिप्ट को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ था और सिनाई पेनिनसुला जो है इनका वो इसराइल ने कैप्चर कर लिया था। इसके बाद इजिप्ट जो है वो क्रिटिसिज्म ज़रूर करता है इसराइल का, लेकिन डायरेक्टली वार में एंगेज नहीं होता। जैसे 2021 में भी इसराइल और हमास के बीच में वार होता है तो उन सब के बीच में डायरेक्टली एंगेज नहीं होता। इनके अलावा इस पेज पे आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, इंटरेस्टिंग फैक्ट आप कह सकते हैं। इसराइल के जो सॉरी हम फ़िलिस्तीन के जो प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद अब्बास, वो कहीं ना कहीं उनको क्रिटिसिज्म किया जाता है क्योंकि उन्होंने एक्टिवली रोल प्ले नहीं किया। दूसरा, इस फाइट के बाद इसराइल और हमास की फाइट के बाद एक चीज़ वहाँ पर देखने को मिली कि हमास की जो एक्सेप्टेंस है वो फ़िलिस्तीन के अंदर इंक्रीज़ हुई है और लोगों ने एक तरीके से शाउटिंग करना, आवाज़ उठाना कि फ़िलिस्तीन के जो प्राइम मिनिस्टर मिनिस्टर हैं वो कहीं ना कहीं एक्टिवली एंगेज नहीं होते। लेकिन फ़िलिस्तीन के जो प्राइम मिनिस्टर वो ये चाहते हैं कि हमास एक लेवल से ज़्यादा इंक्रीज़ ना हो। यूनाइटेड स्टेट्स इसको डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ग्रुप मानती है हमास को, लेकिन मोहम्मद अब्बास ये बोलते हैं कि उनके जो डिप्लोमेसी है, उनके जो रिलेशन है वो कहीं ना कहीं उसके डिस्कशन किया जा सकता है। आने वाले टाइम में यूनाइटेड स्टेट्स के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है एंटनी ब्लिंकन, इनके साथ मीटिंग होने वाली है मिस्टर अब्बास यानी मोहम्मद अब्बास की। और मोहम्मद अब्बास के अगेंस्ट एलिगेशन लगते हैं कि पिछले पंद्रह सालों में कोई रेजोल्यूशन नहीं है, कोई पॉलिटिकल सॉल्यूशन नहीं आया, इलेक्शन नहीं करवाए गए, और इसको लेकर भी लोगों के अंदर गुस्सा है। इनके अलावा इजिप्ट गवर्नमेंट की तरफ से ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर जो है मदद दी गई किनको, गाजा पट्टी के अंदर जो फ़िलिस्तीनी नागरिक हैं उनको, ठीक है। तो ये कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको नज़र आएगी इस पर्टिकुलर पेज में। और इसके बाद एक इन्फॉर्मेशन जो बड़ी इंटरेस्टिंग सी, यूनिक सी आपको देखने को मिलेगी, चाइना के फादर ऑफ हाइब्रिड राइस जो है उनकी डेथ हुई, लेकिन ये इंडियन कॉन्टेक्स्ट में भी कुछ इसमें दिया गया, इसलिए थोड़ा पढ़ते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे युआन लोंगपिंग इनका नाम था और इन्होंने मेजर वर्क किया था revolutionised agriculture and ensured food security को लेकर। एग्रीकल्चर के अंदर रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ और इंश्योर करना कि फूड सिक्योरिटी हो, इनको लेकर एक केस स्टडी के रूप में भी आप पढ़ सकते हैं। तो इनका बेसिक रोल ये था कि इन्होंने हाइब्रिड राइस रिसर्च बेस के अंदर इन्होंने फंक्शन किया था और कई सारे अवार्ड इनको दिए गए, जैसे 2014 के अंदर इनको वर्ल्ड फूड प्राइज़ जो है वो दिया गया था। इनमें इनकी ब्रेक थ्रू अचीवमेंट थी in developing the genetic material and technology essential for Breeding high yielding hybrid rice varieties, यानी राइस की हाइब्रिड वेराइटीज़ को डेवलपमेंट करने में उनमें एक इंपॉर्टेंट इन्होंने रोल प्ले किया था। इनके अलावा इनकी जो टेक्नोलॉजी है राइस टेक्नोलॉजी, उससे केवल चाइना को बेनिफिट नहीं मिला बल्कि दुनिया के अदर दूसरी कंट्रीज़ को भी इनसे बेनिफिट मिला है। जैसे इन्होंने अपने इस एक तरीके रिसर्च को लेकर India, Vietnam, Myanmar, Bangladesh, Sri Lanka, United States, इन सब कंट्रीज से कहीं ना कहीं ट्रैवल किया, डिस्कशन किया। और इनके अलावा अलग-अलग दूसरी जो क्रॉप्स है राइस के अलावा, जैसे सोरगम है या रेपसीड है, इनको लेकर भी ये रिसर्च कर रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे थे कि और ज़्यादा सक्सेस कैसे हासिल कर सकते हैं। इनके अलावा अगर आप चाइना के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो चाइना का जो प्रोडक्शन है 1990 तक बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ। इसके अलावा जो कैश क्रॉप्स है वहाँ पर भी इनका जो एक तरीके से चाइना का राइस प्रोडक्शन है दूसरे एरिया के अंदर इंक्रीज़ हुआ। तो ये एक मेजर रोल प्ले किया था इन्होंने टोटल प्रोडक्शन के अंदर चाइना में। तो ये मेजर पर्सनालिटीज़ में से एक है। इनके अलावा आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है कि हाईएस्ट प्रोडक्शन राइस का जो है किस, किस कंट्री के अंदर दुनिया में होता है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। पेज नंबर टेन पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर कई सारे टॉपिक्स को डिस्कशन किया गया। सबसे पहले बात करेंगे serum supply to COVAX hit by India's poor planning. Serum Institute of India ये प्लानिंग कर रहा था कि वो कोवैक्स या डब्ल्यू एच ओ का एक इनिशिएटिव है जिसमें दुनिया भर के देशों को वैक्सीनेशन डिस्ट्रीब्यूट करनी, खासकर पुअर कंट्रीज़ को या जिनकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है या लो इनकम कंट्रीज़ को। इनके अलावा ये हिट करेगा क्योंकि इंडिया की, इंडिया के अंदर कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़े, इंडिया के अंदर वैक्सीनेशन की डिमांड बढ़ी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पर कहीं ना कहीं एक प्रेशर भी है। यहाँ पर कुछ टाइमलाइन आपको नज़र आएगी, जैसे serum of India, Serum Institute of India जो है 66.2 मिलियन डोजेज, जिसमें 95 कंट्रीज़ के अंदर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करनी थी, अप्रैल 21 तक इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट करी और इनमें से 19.8 मिलियन जो है वो डोजेज दी गई कोवैक्स के थ्रू, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं इंडिया में एक तो केसेस बढ़े, प्रेशर बढ़ा गवर्नमेंट के ऊपर, तो उन्होंने एक्सपोर्ट जो है वो कहीं ना कहीं रिड्यूस किया। और इसके बाद एस्ट्राजेनेका के का जो एग्रीमेंट था उनका कि यूके को वो 5 मिलियन डोजेज जो सप्लाई करेंगे, वो भी कहीं ना कहीं रुका। और इसमें जून तक का टारगेट है कि अभी ये और ज़्यादा डिस्टर्ब हो सकता है। यानी कोवैक्स इनिशिएटिव के तहत या सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के जो एग्रीमेंट्स थे कि वो दुनिया भर के देशों को वैक्सीन भेजेगा, उसमें कहीं ना कहीं कमी नज़र आएगी। और ये एक बड़ा इशू है दुनिया भर के देशों को वैक्सीनेट करने को लेकर और कोवैक्स इनिशिएटिव को लेकर भी।
इसके बाद जो ये ब्रिक्स को लेकर एक एस्ट्रोनॉमी ग्रुप वर्किंग ग्रुप की मीटिंग होती है, जिसमें एक तरीके से डिस्कशन किया जाता है नेटवर्किंग ऑफ एग्जिस्टिंग टेलीस्कोप्स को लेकर, और इसमें डिस्कशन किया जाता है future direction of research in astronomy को लेकर क्या फंक्शन किया जाता है। इस ग्रुप का नाम है ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप और ब्रिक्स 2021 के कैलेंडर में एक इंपॉर्टेंट ये रोल प्ले करता है। ब्रिक्स बेसिकली 5 कंट्रीज़ का एक ग्रुप है जिसमें ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका जो है इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। और इसमें कई सारी टेक्नोलॉजी को लेकर जो है डिस्कशन किया जाता है, जैसे network of intelligent telescope and data, study of transit astronomical phenomena in the universe, big data, artificial intelligence, machine learning application to process the voluminous data generated by the enhanced multi wavelength telescope observatory. इनमें ब्रिक्स में जो है वो भारत की तरफ से department of science and technology government of India ने पार्टिसिपेशन किया और इनमें inter university centre for astronomy and astrophysics Pune ने भी कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट किया इस पूरी की पूरी मीटिंग को। इनमें कोलैबोरेशन को एनहेंस करना और इस साल 2021 में क्योंकि इंडिया अज्यूम कर रहा है ब्रिक्स की प्रेसिडेंसी जनवरी 2021 से, तो लगभग 100 इवेंट इस तरह के होंगे जिसमें मिनिस्ट्रियल लेवल मीटिंग है, सीनियर ऑफिशियल मीटिंग है, सेक्रेटरियल मीटिंग है और कॉन्फ्रेंसेज है। इस तरह के जो ऑर्गेनाइज किए जाएंगे उनको इंडिया जो है चेयर करेगा। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड आप देखेंगे एक और इन्फॉर्मेशन है कोविड नाइन्टीन रिलेटेड ही, और ये एक्सपर्ट्स ग्रुप का ये मानना है कि कोविड नाइन्टीन आने वाले टाइम में कॉमन फ्लू की तरह हो सकता है, यानी अगले एक डिकेड में या कोविड नाइन्टीन कई साल तक रह सकता है, लेकिन ये बाद में क्योंकि लोगों में एक तरीके से हर्ड इम्यूनिटी या लोगों के अंदर इम्यूनिटी डेवलप होगी तो कहीं ना कहीं ये एक कॉमन कोल्ड जो होता है नॉर्मली उस तरीके से नज़र आएगा ओवर ए डिकेड। लेकिन यहाँ पर कई सारी चीज़ें भी है कि इसकी सिविरिटी हो सकती है और दूसरा जो है इसमें कई इम्पैक्ट और तरीके से भी हो सकते हैं, जैसे कोविड नाइन्टीन में जो म्यूटेंट है वो कैसे रिएक्ट करते हैं इनके ऊपर भी डिपेंड करेगा। और एक एग्जांपल इन्होंने दिया रशियन फ्लू करके। रशियन फ्लू जो है वो लेट नाइनटीन सेंचुरी में इसी तरीके से बाद में एक कॉमन कोल्ड की तरह आपको देखने को मिलता है। और इसमें लास्ट में जो कंसर्न ये है कि न्यू वेरिएंट जो है कोविड नाइन्टीन को लेकर जो नए नए वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, ये मेजर कंसर्न है कि इसमें कितना इम्पैक्ट जो है वो हो सकता है, राइट। इसके बाद वाइट फ्लाइज को लेकर एक एनालिसिस किया गया कि वाइट फ्लाइज या सफ़ेद मक्खी कैसे इम्पैक्ट कर सकती है इंडिया की क्रॉप्स को और कैसे कन भारत के अंदर ये आई, कैसे उन्होंने कनकर किया, कैसे इम्पैक्ट किया। और इसमें बताया गया कि पहले ये केवल कुछ स्टेट्स के अंदर, कुछ पर्टिकुलर एरिया के अंदर ही ये देखने को मिलती थी, लेकिन अब पूरे इंडिया के अंदर एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर ये आपको देखने को मिलती है और इसका इम्पैक्ट जो है भारत की कई सारी क्रॉप्स पर देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पर कोकोनट एंड ऑयल पाम्स की जो क्रॉप्स है उसमें 1.35 लैक्स कहीं ना कहीं इससे इफेक्ट हुई है, ये डेटा दिया गया। 2060 के अंदर एक स्टडी करी गई एक I C A R Indian Council of Agriculture Research और नेशनल ब्यूरो ऑफ एग्रीकल्चर की एक टीम के द्वारा। उन्होंने तमिलनाडु के कुछ स्टेट्स के अंदर, खासकर तमिलनाडु के कुछ रीजन के अंदर कोकोनट फील्ड में स्टडी करी गई और ये बताया गया कि इसकी वजह से, वाइट फ्लाई की वजह से वहाँ पर एक तो फसल जो है कम हुई है और एक डिज़ास्टर की तरह इन्होंने काम किया। पहली बार इस तरह के केस देखने को मिले थे 1995 में केरला के अंदर और बाद में इसके बाद अलग-अलग जगह पर या देश में इसमें केस इंक्रीज हुए, कम नहीं हुए। इनमें 2015 से लेकर 2020 के एनालिसिस किया गया, डीएनए सैम्पलिंग करी गई और इसको एनालिसिस किया गया कि क्या और इस तरह के इम्पैक्ट हो सकते हैं। भारत में 8 इस तरह की स्पीसीज जो है इन्वेजिव स्पीसीज जो है मिलती है और इनमें से मोस्टली जो स्पीसीज है या मोस्टली जो इस तरह की वाइट फ्लाइज है वो कैरिबियन आइलैंड के आइलैंड से या, या तो नेटिव है या वो कैरिबियन आइलैंड्स के थ्रू इंडिया में आई है। और ये अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में आ सकती है, जैसे इंपोर्ट के थ्रू हो सकते हैं, इंपोर्टेड प्लांट्स के थ्रू हो सकते हैं, ग्लोबलाइजेशन का भी एक इम्पैक्ट जो है हम देखने को मिलता है। और इसी चीज़ को लेकर जो है अलग-अलग स्टेट में स्टडी करेगी कि उसका इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिलता है पूरी इंडिया के अंदर। इनमें तमिलनाडु में 2016 के अंदर ये से बढ़ते हुए ये आगे पूरे कंट्री में, इवन अंडमान और निकोबार और लक्षद्वीप जो आइलैंड है वहाँ पर भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिलता है। और न केवल ये कोकोनट को बल्कि दूसरी जो स्पीसीज है जिसमें बनाना है, मैंगो, सपोटा, गुआवा, काजू, ऑयल पाम, अलग-अलग प्लांट्स को भी ये इतना ही इम्पेक्ट करता है। और इस चीज़ को लेकर क्या चीज़ हो सकती है जो इनको कंट्रोल कर सकती है, बायोलॉजिकल कंट्रोल कैसे हो सकता है इस तरह की इन्वेजिव का, और इसको लेकर भी स्टडी होती है कि वाइट फ्लाइज को जो है एक सिंथेटिक इंसेक्ट इंसेक्टिसाइड्स के यूज़ करने के थ्रू इसको रोक सकते हैं, ये थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसको लेकर एक सजेशन दी जाती है कि प्रीडेटर्स और पैरासाइटॉइड्स जो है या एंटोमोफिथ एंटोमोपैथोजेनिक जो है फंगी यूज़ की जा सकती है। फंगी जो है वो किल करते हैं इंसेक्ट को, इस तरह की चीज़ें यूज़ की जा सकती है इनको काउंटर करने के लिए। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये वाइट फ्लाइज को आइसोलेट करती है, प्योरीफाई करती है और उनको लैब और मास प्रोड्यूस कर सकती है। वाइट फ्लाइज को फील्ड के अंदर combination with the release of lab reared potential predator and para parasitoids करके, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आपको नज़र आएगी इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में। इसके बाद लास्ट पेज जो है वो है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन को लेकर, और इसमें बेसिकली जो पूरे वीक कॉन्टेक्स्ट में न्यूज़ में रहती है उन चीज़ों को डिस्कशन किया जाता है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे left hand side identifying mutant करके एक आर्टिकल दिया गया और म्यूटेंट को क्यों आइडेंटिफाई करना है, why genome sequencing crucial to track SARS CoV two या कोविड नाइन्टीन को ट्रैक करने के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग क्यों इंपॉर्टेंट है और ये कैसे की जाती है, क्या कंसर्न उन चीज़ों को लेकर यहाँ पर डिटेल में एनालिसिस किया गया। सबसे पहले यहाँ पर बात की गई मार्च के अंदर जो है member of the Indian SARS CoV two genome consortia या इंसा को करके भी आप इसको बोल सकते हैं, एक एडवाइजरी ग्रुप बना था सेंट्रल गवर्नमेंट का, जिन्होंने वार्न किया था कि न्यू और कंटेजन कंटेंजियस जो है वो फॉर्म में नोवल कोरोना वायरस या इसके म्यूटेंट देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद लास्ट वीक जो है शाहिद जामिल, जमील करके इन्होंने एमिनेंट वायरोलॉजिस्ट थे, इन्होंने रिजिग्नेशन दे दिया था जो कि हेड थे इंसा कोक के। और उनके बाद क्योंकि ये क्रिटिक्स रहे हैं गवर्नमेंट के कि आपने जो कोविड नाइन्टीन को हैंडल करने में कहीं ना कहीं एक तरीके से डेटा को लेकर, डेटा शेयरिंग को लेकर या न्यू वेरिएंट्स को लेकर जो है आपने फंक्शन प्रॉपरली नहीं किया, सेकेंड वेव ऑफ इन्फेक्शन हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि इंसाकोग बेसिकली है क्या। इसकी एक तरीके से टेन लैब्स अक्रॉस द कंट्री यानी पूरे देश में, और ये अलग अलग वेरिएंट्स की प्रेजेंस को एनालिसिस करते हैं, डेटा को एनालिसिस करते हैं। इसमें अलग अलग ग्रुप्स जैसे Council of Scientific and Industrial Research, Department of Biotechnology, Indian Council of Medical Research, Ministry of Health and Family Family Welfare और National Centre for Disease Control, इनकी टीम जो है उसके अंदर कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट करती है एनालिसिस करने में पूरे के पूरे कॉन्टेक्स्ट को। इसमें क्या बेसिकली देखने को मिलता है, अगर आप इनकी फाइंडिंग्स में देखेंगे तो लगभग ट्वेंटी थाउजेंड सैम्पल्स लिए गए, जिसमें माना गया कि लगभग चार हज़ार के आसपास या उनतालीस सौ के आसपास, थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड के आसपास वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। इसमें फॉरेन वेरिएंट्स भी है जिसमें यूनाइटेड किंगडम के हैं, साउथ अफ्रीका के हैं, ब्राज़ील के हैं। इनमें इस तरीके से नेम दिया जाता है। ये यूके वेरिएंट्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि पहला आइडेंटिफाई केस है जो यूके के अंदर देखने को मिला था। भारत का जो वेरिएंट माना जाता है B dot one dot six one seven या B one six one seven भी आप इसको बोल सकते हैं। और इंडियन वेरिएंट ये डबल म्यूटेंट की तरह नज़र आएगा और इसमें दो म्यूटेंट जो है ये वाले नज़र आते हैं, E four eight four Q और L four five two R, ये इसमें देखने को मिलते हैं। इसके बाद जीनोम सीक्वेंसिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, वाई जीनोम सीक्वेंसिंग यूजफुल। आप देखेंगे जीनोम सीक्वेंसिंग का पर्पज़ बेसिकली क्या है, अंडरस्टैंड करना कि म्यूटेशन किस तरीके से रिएक्ट करते हैं और कैसे वो एक तरीके से बॉडी से जो एंटीबॉडीज़ को कहीं ना कहीं डेवलप होने से, वैक्सीनेशन के इम्पैक्ट से बच सकते हैं, इनको लेकर एनालिसिस किया जाता है, म्यूटेंट का कितना इम्पैक्ट होता है। इसके अलावा ये चैलेंज क्या है इन इस ग्रुप के सामने, इंसाकोग ग्रुप के सामने मेजर चैलेंज क्या है? देखिए ये आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन स्प्रेड हो रहा है पूरी कंट्री के अंदर और केसेज अप्स एंड डाउन्स हैं, कई स्टेट में इंक्रीज हुए, कई स्टेट में कम हुए। लेकिन इसके अलावा म्यूटेंट के थ्रू आप देखेंगे ज्योग्राफिकल वेरिएशन देखने को मिलता है। सीक्वेंसिंग में एटलीस्ट फाइव परसेंट सैम्पल्स की रिक्वायरमेंट होती है कि आप उसको और ज़्यादा एनालिसिस कर पाएँ और इसके थ्रू बेसिकली आने वाले टाइम में और ज़्यादा एंटीबॉडी डेवलप करने में मेजर रोल प्ले कर सकते हैं। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि डेटा जो है या इनके पास सैम्पल्स बहुत कम है और इनसिग्निफिकेंट आप कह सकते हैं, नंबर बहुत ही पुअर है। और एंटीबॉडीज़ को लेकर ये माना जाता है क्योंकि वैक्सीनेशन से एंटीबॉडी डेवलप ही की जाती है और एंटीबॉडी में केवल एंटीबॉडी ही एक तरीके से प्रोटेक्शन का एक तरीका नहीं है, इनके अलावा दूसरी चीज़ें जैसे सेलुलर इम्यूनिटी भी डेवलप करनी पड़ती है। क्रिटिकल रोल जो होगा वैक्सीन की एक्टिविटी इम्यूनिटीज़ का वो भी डेवलप किया जा सके। हालांकि वैक्सीन जो है वो 75 से 90 परसेंट इफेक्टिव है, कई केसेस में 100 परसेंट भी इफेक्टिव हो सकती है, लेकिन ये कंप्लीट जो है वो प्रोटेक्शन नहीं करती अगेंस्ट री इन्फेक्ट हो या ट्रांसमिशन बिल्कुल भी ना हो, उस तरह की चीज़ें आपको नज़र नहीं आएगी। लास्ट में एक इन्फॉर्मेशन है कि वैक्सीनेशन को लेकर बच्चों को वैक्सीनेट करना या प्रेग्नेंट वुमेन को, लैक्टेटिंग वुमेन को क्यों इंपॉर्टेंट है। और अभी एक एक्सपर्ट ग्रुप जो है उसने expert group on immunization against COVID nineteen for this section and where does India stand, यानी इंडिया कहाँ पर स्टैंड करता है। और अभी जो रिकमेंडेशन आई है इसको लेकर, वैक्सीनेशन पॉलिसीज़ को लेकर कुछ इसमें चेंजेस किए गए हैं। चार महीने के बाद जो वैक्सीनेशन जो स्टार्ट हुआ था सोलह जनवरी के आसपास, उसमें लगभग चार महीने से ऊपर हो चुके हैं, उसमें अलग अलग चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। रिसेंटली अभी तक भी वैक्सीनेशन खासकर बच्चों में और प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर वैक्सीनेशन को परमिशन नहीं दी गई है। हालांकि Union Ministry of Health and Family Welfare की तरफ से जो National Expert Group on Vaccination Administration है उसकी रिकमेंडेशन कुछ थी, जैसे लैक्टेटिंग वुमेन जो है, लैक्टेटिंग मदर्स, उनकी परमिशन को उनको परमिशन दे दी गई है कि वो वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। और इसके अलावा कुछ चेंजेस चीज़ें चेंज करी, जैसे जो पॉजिटिव थे या जो रिकवर कर चुके थे या जिन्होंने प्लाज्मा डोनेट किया था, उन सब चीज़ों को लेकर। इनमें Drug Controller General of India द्वारा रिसेंटली भारत बायोटेक को ट्रायल कंडक्ट करवाने की परमिशन दी गई है कोवैक्सीन को लेकर दो से अठारह साल के एज ग्रुप में, यानी बच्चों को भी आने वाले टाइम में वैक्सीनेशन किया करवाया जा सकता है और इसको लेकर अभी ट्रायल्स होंगे, इसको लेकर भारत बायोटेक को परमिशन दी गई है, राइट। यहाँ पर बाकी इसके आ, क्या बेनिफिट्स हैं, एक तरीके से क्यों वैक्सीनेट करना है प्रेग्नेंट वुमेन को और बच्चों को, लैक्टेटिंग वुमेन को, इसके लेकर डिस्कशन किया गया। डेटा का कितना रोल है, डेटा एक्सेस में रिस्क और बेनिफिट क्या है और क्या बच्चों को वैक्सीनेट किया जा सकता है, इस चीज़ को लेकर भी डिबेट और आर्ग्यूमेंट जो है, और कैसे बच्चों को जो वैक्सीनेट किया जाएगा वो कैसे डिफरेंट होगा एज़ कंपेयर टू अडल्ट, ये भी कहीं ना कहीं कंसर्न है। और कुछ इसमें लीगल इश्यूज भी है, एथिक्स को लेकर भी कुछ कंसर्न, बहुत सारी चीज़ें इसमें आर्ग्यूमेंट्स डिबेट आपको देखने को मिलेंगे। तो ये आर्टिकल मैं पर्सनली कहूँगा कि आप ज़रूर एक बार पढ़ना, इसको रिवाइज कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस कंप्लीट the Hindu newspaper में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।